Become English champion YouTube channel पर आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। और आज हम इस वीडियो में रीड करेंगे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग, फ्यूचरिस्टिक और इमेजिनरी story. तो ये story जो है इसको रीड करके हम लोग एज ऑलवेज इम्प्रूव करेंगे अपनी english को, वोकैब पावर को और ग्रामेटिकल कॉन्सेप्ट्स को। तो story का नाम है अर्थ, धरती, the desolated home. Home हमारा नाउन है, डेसोलेटेड एक एडजेक्टिव है जिसका मतलब होता है डिस्ट्रॉयड या फिर डेवेस्टेटेड, और इनका हिंदी में मतलब होता है तबाह किया हुआ। और डेसोलेटेड का एक दूसरा मतलब भी होता है एक्सट्रीमली सैड, मतलब अत्यंत दुखी, बहुत ज़्यादा दुखी, या फिर एम्प्टी, खाली। तो खाली घर, धरती एक खाली घर या फिर तबाह किया हुआ घर। तो इसके लिए मैंने आपको दो वर्ड बताए, एक हो गया डेवेस्टेटेड और एक हो गया डिस्ट्रॉयड, राइट। ये इसके सिनोनिम्स हो गए हमारे, और दोनों का मतलब ये तबाह किया हुआ। तो ये एक एडजेक्टिव है। तो धरती एक तबाह किया हुआ घर, और होम क्या होता है? एक रहने की जगह। तो इमेज में आप देख रहे हैं ये एक प्लैनेट है मार्स, यहाँ पे स्पेस शटल आप देख रहे हैं, और स्पेस शटल के ऊपर वाला जो ये पार्ट होता है इसको कैप्सूल बोलते हैं, जहाँ पे एस्ट्रोनॉट्स बैठते हैं। और ये एक कंटेनर होता है एक तरह का डब्बा टाइप, और इसको इसलिए बनाया जाता था कि कोई भी एयर, वाटर या कुछ भी हो वो अंदर एंटर ना कर सके। और ये प्लैनेट देख रहे हैं, इस पे ये कुछ ऐसा स्टेशन सा बना रखा है, तो ये भी कैप्सूल की तरह ही काम कर रहे हैं। इनके अंदर भी जो बाहर का कुछ भी चीज़ हो वो इफेक्ट नहीं कर सकता इनके अंदर। तो ये भी एक तरह के कंटेनर है, कैप्सूल है। लेकिन मेन कैप्सूल क्या होता है, स्पेस शटल के जो ऊपर वाला जो कॉर्न टाइप का होता है इसको कैप्सूल बोलते हैं। तो अब story को रीड करते हैं, आपको आ, बड़ी चीज़ें सीखने को मिलेगा। तो story goes like this. It was the year two zero six eight, two zero six eight का साल था। ह्यूमंस हैड डिस्ट्रॉयड, ह्यूमंस ने तबाह कर दिया था, डिस्ट्रॉय कर दिया था the earth, धरती को। यहाँ हैड लगा हुआ है, फिर third form past perfect tense, और ये जो इट है सब्जेक्ट, ईयर जो है ये नाउन, और वॉज लगा हुआ है तो ये हमारा सिंपल टेंस। तो टू ज़ीरो सिक्स एट का समय था और ह्यूमंस ने, मनुष्य ने धरती को तबाह कर दिया था। एंड और स्टार्टेड, और इन्होंने शुरू कर दिया था कोलोनाइजिंग। कोलोनाइज क्या होता है? बसना, मतलब वहाँ पे कॉलोनीज बनाना। तो हिंदी हम इसका बोल देते हैं बस जाना, ठीक है। उन्होंने बसना शुरू कर दिया था कहाँ पर? The red planet, लाल ग्रह पर। और कौन है लाल ग्रह? मार्स। आगे लिखा है India established three colonies.
Bharat ने तीन कॉलोनीज इस्टेब्लिश करी। अरिवुमथीज अरिवुमथीज फैमिली, तो अरिवुमथी जो है इनके इनका जो परिवार है, लिव्ड वो रहता था, इन वन सच कॉलोनी, ऐसी किसी एक कॉलोनी में। सच कॉलोनी मतलब ऐसी कॉलोनी, वन मतलब एक, तो ऐसी एक कॉलोनी में रहता था। तो इन्होंने तीन कॉलोनीज इस्टेब्लिश करी थी, यानी कि स्थापित की थी। इंडिया सब्जेक्ट है, इस्टेब्लिश्ड वर्ब की सेकेंड फॉर्म, तो पास्ट इंडेफिनिट टेंस। तो इन कॉलोनी में एक फैमिली किसकी थी? Arivumathi's family, right. On her birthday, तो उसके जन्मदिन पर, तो ये अरिवु जो है इसकी बात हो रही है, इसके जन्मदिन पर हर ग्रैंडफादर, उसके जो ग्रैंडफादर हैं, दादा या फिर ना, नाना, ट्रैवल्ड, तो उन्होंने यात्रा करी more than fifteen hundred kilometre to meet her, उससे मिलने के लिए। तो उसके जन्मदिन पर उसके दादा ने या उसके नाना ने यात्रा करी पंद्रह सौ किलोमीटर की उससे मिलने के लिए। यहाँ पर ग्रैंडफादर सब्जेक्ट है, ट्रैवल्ड वर्ब की सेकंड फॉर्म, तो past indefinite. When he reached, जब वह पहुँचे, he saw, तो उन्होंने देखा, हर उसको मतलब अपनी ग्रैंड डॉटर को देखा, स्लीपिंग, सोते हुए, इन हर कैप्सूल, अपने कैप्सूल में। अभी आपको बताया कैप्सूल क्या होता है, एक कंटेनर होता है, डब्बा टाइप होता है, जिसको बनाया जाता है ताकि कोई भी बाहर की हवा या कोई भी चीज़ है, पानी है, वो एंटर ना कर सके, इस टाइप का एक कंटेनर होता है कैप्सूल। तो जब वह वहाँ पहुँचा, या जब वे, थोड़ा अगर रिस्पेक्ट से बोले तो जब वे वहाँ पहुँचे तो उन्होंने देखा उसको सोते हुए कैप्सूल में। तो क्लियर हुआ है सारा। ये जो हमारा व्हेन का सेंटेंस है, this is past combination, तो व्हेन के साथ हमने लगाया पास्ट इंडेफिनिट और यहाँ पर उसके बाद टेंस के अकॉर्डिंग, तो ये भी हमारा पास्ट इंडेफिनिट ही है। और ये हमारा सो कॉट हर्ड का लेसन है। सी सो सीन के बाद हम पर्सन लगाते हैं जिसको देखा, उसके बाद I N G form लगाते हैं भी क्या करते हुए देखा। I hope यहाँ तक क्लियर हुआ। इसके आगे क्या लिखा है, he said, तो उन्होंने कहा, अब उनके एग्जैक्ट वर्ड उनके ग्रैंडफादर के, वेकअप अरिवु, अरिवु उठो। अरिवुमथी वॉज सरप्राइज्ड, अरिवुमथी आश्चर्यचकित थी। ग्रैंडपा, दादा, दादाजी, when did you come, आप कब आए? तो past indefinite. I was thinking, मैं सोच रही थी, दैट की you will not be coming, कि आप नहीं आओगे फॉर my birthday, मेरे बर्थडे पर, ठीक है, मेरे बर्थडे के लिए आप नहीं आओगे, तो मैं ऐसा सोच रही थी। तो ये देखिए will not be coming, ठीक है, will not be coming. यहाँ पर आना चाहिए would not be coming, because जब ये वॉज हो गया हमने दैट लगा दिया, उसके बाद आपको क्या करना है, विल वाला सेंटेंस वुड में बदलना है, वुड not be coming ये फ्यूचर कंटिन्यूस है, तो ये पास्ट प्लस वुड का कॉन्सेप्ट है, वोंट यहाँ पे गलत होगा, तो आना चाहिए वुडंट, क्योंकि will not का कॉन्ट्रैक्शन होता है वॉन्ट, जो कि गलत है यहाँ पर। तो ये बुक है, एक्चुअली बुक में लिखा था तो मैंने आपको गलती बता दी, ठीक कर लेना। तो वो सोच रही थी कि, मतलब मैं सोच रही थी कि आप नहीं आओगे मेरे बर्थडे पर। ही साइड, उन्होंने आह भरी, या फिर उन्होंने एक सांस ली, या चैन की सांस बोलते हैं, उन्होंने सांस ली या आह भरी और क्या बोला, don't you know, क्या आपको नहीं पता, about the dust storm of Mars, जो मार्स है उसके डस्ट स्टॉर्म के बारे में। स्टॉर्म मतलब होता है तूफान, डस्ट मतलब धूल भरा, जो धूल भरा तूफान है मार्स का, क्या आपको उसके बारे में नहीं पता। समटाइम्स, कभी कभी, it last, तो ये चलता है, इवन मतलब भी, तो ये इतने टाइम भी चलता है, कितने टाइम, फॉर अ मंथ, मतलब एक एक महीने तक भी चलता है। तो लास्ट, पहले तो देखो वर्ब है लास्ट और एस लगा हुआ है इसके साथ, लास्ट मतलब चलना, इट यहाँ पे स्टॉर्म के लिए यूज़ किया, तूफान के लिए, तो ये चलता है यहाँ तक कि महीने भी। बट लेकिन this time, लेकिन इस बार, it did not, ये नहीं चला। So I am on time, मतलब मैं समय पर हूँ। It still took me three sols, तो मुझे आ, अभी भी तीन सोल्स लगे। अब सोल्स क्या होता है, जैसे धरती का एक दिन होता है हम डे बोल देते हैं, उसी तरह से मार्स का जो एक दिन होता है उसको हम सोल बोलते हैं, राइट। तो it still took me, still मतलब अभी भी, तो मुझे लगे अभी भी, थ्री सोल्स मतलब तीन दिन, मतलब मार्स के तीन दिन, टू रीच here, यहाँ पहुँचने में। ये हमारा कौन सा लेसन यूज़ हुआ, it takes, it took, it will take का लेसन, ठीक है। It took me, मुझे लगा, उसके बाद हम टाइम लगाते हैं, फिर टू फर्स्ट फॉर्म, ये हमने किया था वर्कबुक पार्ट टू में। अगर आपको नहीं पता तो मैं ऑलरेडी पूरी english सिखा चुका हूँ। उसके बाद हमने न्यूज़पेपर एंड स्टोरीज़ पढ़ना शुरू किया है। अगर आप भी english सीखना चाहते हैं तो आप मेरे कोर्स से सीख सकते हैं, जहाँ पे ए टू जेड बहुत ही बेसिक लेवल से पूरे एडवांस्ड लेवल तक सिखाया गया है सब कुछ। तो सीख लेंगे तो आप सभी रूल्स में मास्टर हो जाएंगे, तो सारे रूल्स कवर होंगे उसमें। तो इसके लिए आप become English champion application download कर सकते हैं प्ले स्टोर से, या लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बाकी डिटेल आपके सामने लिखी हुई है। तो आप ज़रूर इसको ज्वाइन करके अपनी रूल्स को अच्छा कीजिएगा, फिर आप अपने आप भी पढ़ पाएंगे, बोल पाएंगे, लिख पाएंगे। आगे क्या हुआ फिर, तो इन्होंने कहा मुझे तीन सोल्स लगे, तीन दिन लगे, मतलब मार्स के तीन दिन। Now come on, Let's not waste time, तो चलो अब और टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। We will go, हम जाएंगे, टू हार्वेस्ट, कटाई करने। हार्वेस्ट मतलब क्या होता है? कटाई करना। किसको, किसकी कटाई करना? दी वेजिटेशन हैब की, फॉर वेजिटेबल्स, वेजिटेबल्स के लिए वेजिटेशन हैब जो है इसको हार्वेस्ट करने, ठीक है, हम जाएंगे। अब वेजिटेशन हैब क्या होता है? हैब मतलब होता है हैबिटेट। हैबिटेट का मतलब होता है मूल निवास, मतलब जिसका मेन जो ओरिजिन होता है उसको बोलते हैं हैबिटेट, बोल देते हैं इसको। और यहाँ पर जो हैब है इसका मतलब होता है लोकेशन, राइट। तो एक हैब का मतलब हो जाता है निवासी या मूल, हैबिटेंट जब हम बोलते हैं ना english में, हैबिटेंट मतलब हो जाता है मूल निवासी। हम धरती के लोग हैं, अगर मार्स के भी लोग होते तो हम उनको वहाँ के हैबिटेंट बोलते। और ये हैबिटेट है मतलब वो स्थान जहाँ पे कोई चीज़ वहीं से जुड़ी हुई है। तो हम जाएंगे हार्वेस्ट करने वेजिटेशन हैब हैब को वेजिटेबल्स के लिए। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक क्लियर हुआ। अब यहाँ तक वर्ड देख लीजिए। पहला वर्ड आप याद करें डिस्ट्रॉयड मतलब तबाह करना। दूसरा कॉलोनाइज करना मतलब निवास करना, वहाँ रहने लग जाना। अगला वर्ड है इस्टेब्लिश मतलब स्थापित करना। नेक्स्ट वर्ड आप याद कर सकते हैं कैप्सूल, एक तरह का कंटेनर जिसको बनाया जाता है ताकि हवा पानी वगैरह एंटर ना कर सके। और इसके नीचे सरप्राइज्ड, इसका मतलब होता है आश्चर्यचकित होना। और इसके अलावा था साइड, एक होता है साई ऑफ रिलीफ, चैन की सांस लेना, उसी तरह से साई भी है, इसको बोलते हैं आह भरना, एक तरह से सांस लेना लेना ही होता है ये भी। अगला है डस्ट स्टॉर्म मतलब रेती, जो डस्ट का तूफान होता है उसको बोल देते हैं। और सोल्स बोल देते हैं मार्स के एक दिन को सोल, और सोल्स मतलब दो तीन चार जितने मर्जी हो सकते हैं। और हार्वेस्ट करना मतलब कटाई करना। वेजिटेशन हैब मतलब वेजिटेबल उगाने की जो जगह होती है उसको बोल देते हैं। तो उम्मीद करता हूँ यहाँ तक आपको सब कुछ क्लियर हो गया। और एक ये वर्ड है समटाइम्स यानी कि कभी कभी, और एक ये वर्ड था लास्ट जो कि वर्ब है जिसका मतलब है चलना। तो अब आ जाइए नेक्स्ट, ये उनके ग्रैंडफादर स्पेस सूट डाला हुआ इन्होंने। तो आगे लिखा हुआ है इन the हैब मतलब हैब में, he said, तो उसने कहा, दादा ने कहा, these carrots, ये जो कैरेट्स हैं गाजरें हैं, are not tasty anymore, मतलब ये बिल्कुल भी टेस्टी नहीं है, स्वादिष्ट नहीं है। लाइक the ones, उन जैसी, किन के जैसी, I ate, जो मैंने खाई, इन my childhood, अपने बचपन में।
तो ये दादा बोल रहे हैं, ठीक है। उसके बाद she asked, अब इस लड़की ने पूछा, अब ये देखो यहाँ पे शी लिखा हुआ है, तो लड़की ने पूछा why do you say so, आप ऐसा क्यों कहते हैं ग्रैंडपा। तो ये लड़की ने अपने ग्रैंडपा से कहा। ग्रैंडफादर एक्सप्लेन्ड, ग्रैंडफादर ने एक्सप्लेन किया टू अरिवू को। अब उन्होंने क्या बोला, उनके एग्जैक्ट वर्ड्स यहाँ नीचे तक हैं, यहाँ तक अर्थ तक। तो इन्होंने बोला the vegetables we grow, कह रहे हैं कि जो सब्जियां हैं जो हम उगाते हैं हेयर यहाँ पर, do not test, उनका टेस्ट नहीं है, लाइक the ones उन जैसा, इनके जैसा, ऑन the earth जो धरती पर है, मतलब जो वेजिटेबल हम धरती पे उगाते हैं तो उनके जैसा टेस्ट नहीं है जो हम यहाँ उगाते हैं उनका। तो वंस यहाँ पर वेजिटेबल्स के लिए यूज़ किया गया है। आगे लिखा है I really wish, मतलब काश, you had tasted, कि तुमने टेस्ट किया होता, the carrots from the earth, मतलब धरती की गाजर जो है वो तुमने टेस्ट की होती। तो ये हमारा लेसन है I wish I had वाला। नेक्स्ट है अरिवू आस्क्ड इगरली, अरिवू ने उत्सुकता से पूछा, इगरली मतलब उत्सुकता से। अब क्या पूछा उसने, how did they grow, मतलब ये कैसे उगते थे, the crops मतलब ये फसल जो है ये कैसे उगती थी, एंड वेजिटेबल्स कैसे उगते थे, ऑन अर्थ धरती पर। हियरिंग this, यह सुनकर, grandfather was reminded of life on earth, तो ग्रैंडफादर को याद आ गया, ग्रैंडफादर वॉज रिमाइंडेड, इनको याद आ गया जीवन, कौन सा जीवन, ऑन अर्थ धरती पर। He said, तो उसने कहा, ग्रैंडफादर ने क्या बोला, the earth had fertile soil, धरती की जो सॉइल है, मिट्टी जो है वो कैसी थी, फर्टाइल थी, मतलब उपजाऊ थी। सो, इसीलिए the fruits and vegetables, जो फल और सब्जियां हैं, ग्रोन जो उगते थे, वर वो थे हेल्दी एंड टेस्टी। तो धरती की मिट्टी जो है, सॉइल है, वो उपजाऊ थी। The earth had fertile soil, इसीलिए जो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल ग्रोन मतलब जो उगते थे, वर हेल्दी एंड टेस्टी, वो हेल्दी और टेस्टी थे। She asked, अब उस लड़की ने पूछा, बट लेकिन, I learned, मुझे पता लगा, मुझे पता लगा है दैट की, तो ये जो लर्नड होता है इसका दूसरा मतलब होता है कम टू नो, पता लगना, गेट टू नो। तो I came to know, I get to, I got to know या I learned that, मुझे पता चला है कि ह्यूमंस जो मनुष्य हैं, यूज्ड केमिकल फर्टिलाइजर्स, तो वो केमिकल फर्टिलाइजर्स यूज़ करते थे।
And polluted the soil, तो इन्होंने यूज़ किया केमिकल फर्टिलाइज़र्स और इन्होंने जो मिट्टी सॉइल है उसको पॉल्यूटेड कर दिया, दूषित कर दिया। यहाँ पे यूज्ड हमारा वर्ब की सेकंड फॉर्म है, तो ह्यूमंस ने यूज़ किया केमिकल फर्टिलाइज़र्स एंड पॉल्यूटेड और दूषित कर दिया मिट्टी को। तो मुझे ये पता चला। हेयर, यहाँ पर we get unpolluted food, यहाँ पर हमें अनपॉल्यूटेड फूड मिलता है, मतलब जो दूषित नहीं है वो फूड एंड वाटर मिलता है। Is that correct, क्या ये सही है? तो यहाँ तक आप वर्ड याद कर लें एक बार। यहाँ पे एक आप याद करेंगे क्रॉप्स मतलब फसल, ये तो आसान सही है। एक ये वर्ड आया था ऊपर ईगरली, एडवर्ब है जिसका मतलब है उत्सुकता से। दूसरा वर्ड है फर्टाइल मतलब उपजाऊ, सॉइल मतलब मृदा यानी कि मिट्टी, ग्रोन मतलब उग, जो उगाए जाते हैं, ये हमारा पास्ट पार्टिसिपल है। और इसके अलावा पॉल्यूटेड is दूषित, अनपॉल्यूटेड जो दूषित ना हो, I learned मतलब मुझे पता चला। केमिकल फर्टिलाइज़र्स तो आप जानते होंगे, हम कीटनाशक वगैरह बहुत सारे केमिकल यूज़ करते हैं, उनको बोल देते हैं। और एक ऊपर ये वर्ड था रिमाइंड मतलब याद आना, तो ग्रैंडफादर वाज रिमाइंडेड, उनको याद आया। इसके नीचे क्या लिखा हुआ है, अगला पैराग्राफ, ग्रैंडफादर लाफ्ड, जो ग्रैंडफादर हैं वो हंसे और क्या बोला, these fruits vegetables and water, ये फल सब्जियां और पानी are not the same, ये वैसे नहीं है, एज इन the earth, जैसे कि धरती में है। They are not real, ये वास्तविक नहीं है। तो ये उन्होंने कहा ग्रैंडफादर ने। अरिवू एक्सक्लेम्ड, तो अरिवू ने कहा, और एक्सक्लेम्ड लिखा हुआ है इसका मतलब है थोड़ा सा वहाँ पे इमोशन या एक्साइटमेंट वहाँ पर है। तो अरिवू ने पूछा या फिर उसने कहा, इवन the water, क्या पानी भी? He said, तो उन्होंने कहा, दादा ने क्या बोला, ऑफ कोर्स, क्यों नहीं, मतलब वो भी ऐसा ही है। इन मार्स, मार्स में we get water, हमें पानी मिलता है फ्रॉम बर्निंग फ्यूल्स, फ्यूल्स को मतलब ईंधन जो है उसको बर्न करके हमें पानी मिलता है मार्स में। ऑन the earth, धरती पर, we use to get water, हमें पानी मिलता था, ये यूज टू का लेसन है, यूज टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। हमें मिलता था पानी फ्रॉम रेन, वर्षा से। It was natural, वो प्राकृतिक था, एंड it was free, और वो मुफ्त था। She said, उसने कहा लड़की ने, grandpa enough of your stories, मतलब बहुत हुई आपकी स्टोरीज अबाउट the earth, धरती के बारे में।
फिर क्या बोला, I know that, और मुझे पता है कि लाइफ जो जीवन है, देयर वहाँ पर, वॉज ईजी वो आसान था, बट लेकिन हेयर यहाँ पर सर्वाइवल मतलब अपना जिसको बोलते हैं जीवित रहना, जो हमारा जीवित रहने का संघर्ष है, सर्वाइवल है, is very difficult, वो बहुत मुश्किल है। ही रिप्लाइड, अब दादाजी ने रिप्लाई किया, यस my dear, हाँ मेरी प्रिय, adapting to Mars is difficult, तो मार्स के अनुकूल होना काफ़ी डिफ़िकल्ट है। अडेप्ट का मतलब क्या होता है, अच्छा वर्ड है, इसका मतलब परिस्थिति यानी कि सिचुएशन के अनुरूप हो जाना, उसके अनुकूल हो जाना, उससे उसके अनुसार ढल जाना, ठीक है, अडेप्ट बोलते हैं अनुकूल हो जाना किसी सिचुएशन के। और सर्वाइवल क्या था, जीवित रहना। तो यस my dear कि मार्स से जो अडेप्ट करना है उसके अनुकूल होना, मतलब उस एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग ढल जाना, वो डिफ़िकल्ट है। टुडे आज, we are fighting, हम लड़ रहे हैं, फॉर थिंग्स, चीज़ों के लिए। कौन सी चीज़ें, we which we got easily, जो हमें आसानी से मिली। विच यहाँ पर रिलेटिव प्रोनाउन है जो थिंग्स के लिए यूज़ किया गया है। उसके बाद सब्जेक्ट, फिर गॉट मतलब मिलना, फिर अदर वर्ड ईजीली। तो हम लड़ रहे हैं उन चीज़ों के लिए जो हमें आसानी से मिली। आगे है ही कंटिन्यूड, अब दादाजी फिर जारी रखते हैं, फिर वो बोलते हैं इन the earth, धरती में, you did not need a space suit, तुम्हें धरती में स्पेस सूट की ज़रूरत नहीं थी, और या एन ऑक्सीजन सिलेंडर, या ऑक्सीजन सिलेंडर की वहाँ ज़रूरत नहीं थी। ऑल्सो साथ में the years are longer here, यहाँ पे जो ईयर्स है मतलब साल जो है वो बड़े हैं। धरती पे तो थ्री सिक्सटी फाइव डेज है और मार्स पे हो सकता है छः सौ पचास के आसपास हो, तो इसलिए कह रहे हैं ईयर्स are longer here, यहाँ पे बड़े हैं आ, साल। तो लॉन्ग यूज़ नहीं किया, लॉन्गर यूज़ किया because दो का कंपैरिजन हो रहा है। अरिवू सेड, फिर अरिवू ने कहा, यस ग्रैंडपा, हाँ दादाजी, इन मार्स, मार्स में three six sixty eight sols मतलब सिक्स सिक्सटी एट डेज, तो six eighty seven earth days के बराबर हो जाता है ये। मेक अ ईयर, तो इतने जो सोल्स हैं मतलब इतने जो दिन हैं वो एक साल बनाते हैं। ही स्माइल्ड, तो दादाजी ने स्माइल किया, हाँ हाँ yes you would be eighteen years old, कि तुम अठारह साल के हो जाते ऑन Earth now, धरती पर अब। तो ये आ गया वुड बी, हो जाते। तो वो लोग प्रेजेंट में बात कर रहे हैं, और जैसे कि अगर तुम धरती पर होते तो तुम अठारह के हो जाते, if you were on the earth you would be eighteen years old, ये हमारा कंडीशनल सेंटेंस है। तो प्रेजेंट की बात हो रही है, रिसेंट पास्ट, इसलिए वुड प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म।
आगे लिखा है grandpa grandpa thought to himself, तो दादाजी ने खुद से सोचा, we destroyed our home, हमने अपना घर तबाह कर दिया। The home वो घर, दैट जो नेचर हैड ऑफर्ड अस, जो प्रकृति ने हमें प्रदान किया था, ऑफर किया था। तो नेचर सब्जेक्ट है, ऑफर्ड थर्ड फॉर्म, हैड लगा हुआ है तो पास्ट परफेक्ट टेंस, और दैट यहाँ पे रिलेटिव प्रोनाउन है जो होम के लिए यूज़ किया गया है। कह रहे हैं घर जो धरती नेचर ने हमें ऑफर किया था, तो we destroyed that. Now अब we are trying, और अब हम कोशिश कर रहे हैं to make this our home, इसे अपना घर बनाने की, मतलब मार्स को। अरिवू लुक्ड एट हिम, अरिवू ने आ, उनकी तरफ देखा, एंड सैड और कहा, don't worry grandpa, चिंता मत करो दादाजी, the scientist जो वैज्ञानिक हैं, आर ट्राइंग वो कोशिश कर रहे हैं, to terraform the Mars, Mars को टेराफॉर्म करने के लिए। तो टेराफॉर्म क्या होता है, वर्ब है, साइंटिस्ट जानते होंगे इसका मतलब। वैसे इसका मतलब ये होता है जो सरफेस होता है, जैसे ज़मीन सरफेस और जो क्लाइमेट है, तो उसको रहने लायक बना देना, तो उसको बोलते हैं टेराफॉर्म। तो साइंटिस्ट ट्राई कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं मार्स के एनवायरनमेंट को अनुकूल बनाने की। He said, तो उन्होंने कहा, ट्रू मतलब ये सच है, बट लेकिन nothing can be the earth, कोई भी चीज़ धरती नहीं हो सकती है। The earth is our home, धरती हमारा घर है। Oh let us leave this for now, तो इसे अब छोड़ते हैं, अब की अभी के लिए छोड़ते हैं। टुडे आज, we should celebrate, हमें सेलिब्रेट करना चाहिए। तो इसी के साथ ये हुआ हमारा क्लियर। तो what actions मतलब कौन से एक्शंस डिस्ट्रॉय the earth, तबाह करते हैं धरती को। ये देखिए what actions, तो ये what action subject का काम कर रहा है, फिर डिस्ट्रॉय वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो प्रेजेंट इंडेफिनिट, ये डब्ल्यू एच फैमिली नहीं है what actions, ठीक है, ये वो चीज़ है जो डिस्ट्रॉय करता है। How will you change it, आप इसे चेंज कैसे करेंगे। और नीचे कुछ ये वर्ड लिखे हुए हैं, आप पढ़ सकते हैं। कैप्सूल मतलब a small cylindrical shaped bed, ठीक है, सिलेंडर की शेप का एक बेड होता है या फिर किसी भी शेप का हो सकता है। आपने ऊपर इमेज में देखा था रहने की जगह। Sol mart Martian solar day, Martian day यानी कि मार्स का एक दिन। हैब क्या होता है, हैबिटेट यानी कि ह्यूमन सेटलमेंट। और दूसरा स्थान, लोकेशन। फ्यूल तो आप जानते हैं ईंधन वगैरह। सर्वाइवल टू रिमेन अलाइव मतलब जीवित रहना। अडेप्टिंग मॉडिफाई करना।
या री एडजस्ट करना या सिचुएशन के अनुकूल और ढालना। टेराफॉर्म क्या होता है? अ प्रोसेस, एक प्रोसेस बाय which, जिसके द्वारा the surface, जो सरफेस है और जो मौसम है, क्लाइमेट जो है, वुड बी चेंज्ड, वो चेंज हो जाता है to make the environment suitable to humans, ताकि वो ह्यूमंस के लिए मतलब सुटेबल हो सके एनवायरनमेंट, तो चेंज किया जाता है सरफेस और क्लाइमेट में। साइंटिस्ट ये तो आप जानते हैं। तो इसी के साथ हमारा ये लेसन हुआ पूरा। उम्मीद करता हूँ ये story आपको पसंद आई होगी, तो ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। तो अब आप चाहें तो मेरा कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपको english सीखनी है तो डाउनलोड कर लीजिए become English champion ऐप और ज्वाइन कर लीजिए कोर्स को और सीखना शुरू करें। अब मिलते हैं अगली वीडियो में, अभी दीजिए इजाज़त। Thank you so much.